शराफत से भरपूर शानदार जो पशुधन है वो आप देखें, 1stTimer झोटी और दो थनों वाली है जिसको घर और व्यापार में शुभ मानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Viraj Dairy and Farming में। आशा करता हूं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, सुरक्षित होंगे। तो डिस्ट्रिक्ट Rohtak का गांव है Karor, काफ़ी अच्छा पशुधन, चार से पांच शानदार जो भैंसें हैं आज आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। उदाहरण के तौर पे दो थनों वाली जो दोल भैंस जिसको हम कहते हैं, जिसको घर और व्यापार में शुभ मानते हैं, वो आप यहाँ पे देखें। और पीछे जो पशुधन है बिल्कुल ताज़ा ब्याया हुआ एक और जो शानदार झोटी है वो आप यहाँ पे देखें। एक जो ड्राई बफलो है वो भी दिखाएंगे, काफ़ी जानी पहचानी जगह है। नीरज भाई आप यहाँ पे देखें, गांव है इनका Karor. और पहले जितनी भी वीडियोस आपने देखी होंगी इनके डेयरी फार्म से, पहली बार जो इनका भारवाई जो प्लॉट है वहां से वीडियो कवर कर रहा हूं। काफ़ी काफ़ी अच्छा पशुधन आप यहां पे देखें। लंबी जो कतार है, एक से बढ़कर के एक तगड़ी तगड़ी हीफर से लेकर के जो ताज़ा ब्याई हुई भैंसें हैं वो, और एक चार महीने का जो काफ है वो आप देखें, बिल्कुल तंदुरुस्त हष्ट-पुष्ट यहाँ पे और आराम से धूप सेक रहा है यहाँ पे आप देख सकते हैं। सीधा लेकर के चलेंगे नीरज भाई के पास, जानेंगे एक एक पशुधन की डिटेल्स। नमस्कार नीरज भाई, कैसे हो जी?
नमस्कार भाई साहब, बढ़िया भाई साहब।
तो कितने पशुधन आज दिखा रहे हो?
चार पांच पशुधन दिखाएं।
चार से पांच। किस तरह की भैंसें हैं आज?
अ, दो तो ताज़ा ब्याई है और एक एक महीने की ब्याई होगी, एक दो महीने की ब्याई हुई है।
<clears throat> ठीक है, हाँ, एक दो महीने की। और जो ड्राई है वो
एक क्या बना है दोल।
दोल, ठीक है।
हाँ,
तो शुरू करेंगे यहीं से, बताएं क्या कुछ डिटेल्स।
ये दूसरे ब्यांत की भाई साहब, ये दो तीन दिन की ब्याई हुई है और आज ग्या-, दस ग्यारह किलो दूध भी है।
ठीक है ठीक है। दस ग्यारह किलो दूध। नीचे बच्चा
नीचे ये फीमेल काफ है।
फीमेल काफ, काफी हष्टपुष्ट आप यहाँ पे देखें, जो इनका बेटा है वो पकड़े हुआ है। और एक बार खोल लें इसको। सेकंड लैक्टेशन की शानदार झोटी, दो से तीन दिन की ब्याई हुई। सीधा लेकर के जाएं, वहां जो ट्रॉली खड़ी है ना वहां तक ले जाओ इसको।
तो जितना भी पशुधन भाई दिखाते हैं सारा साफ सुथरा। और एक और पशुधन है सेकेंड टाइमर झोटी, आप यहाँ पे देखें 11 लीटर के करीबन जो दूध है वो बता रहे हैं। ती, तीसरे दिन का ब्याया हुआ, नीचे हष्ट पुष्ट फीमेल काफ। अडर की क्वालिटी देखें, पैरों के बीच का जो टाइट अडर है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो चेहरे मोरे की सुंदरता से लेकर के शक्ल सूरत जो हाइट लेंथ है पशुधन की वो आप देखें। क्या कुछ उम्मीद कर रहे हो नीरज भाई दूध वगैरह की?
भाई साहब सोलह सत्रह लीटर दूध दोगी।
16 से 17 लीटर जो दूध है, खरी खरी जो एक्सपेक्टेशंस है वो <clears throat> सिंगों की क्वालिटी से लेकर के पीठ पुट्ठा है वो आप देखें, और डेवलप्ड जो थनों के जो कूप हैं, टीट्स है वो आप देख सकते हैं।
अगले ने गारंटी ले रखी भाई साहब।
क्या कुछ मोल भाव करेंगे सर इसका?
भाई साहब एक लाख चालीस हजार रुपये इसका भाव।
एक लाख चालीस हजार रुपये भाई ने जो कॉस्ट है वो रखी है। तो पशुधन जितना भी देते हैं सारा कीमत के साथ हर बार वीडियो में लेकर के आते हैं।
खून पी लिया इस भैंस ने, एक साल हो गई ब्याई ने, इब तक नया दूध होके नहीं दे रही।
हाय बेटी तड़के तड़के क्यों सो मोरी है।
बाबू छो मैं क्या हो रही हूँ, आपने भी तो बेरा है।
के बात होगी ताऊ मेरे संगे?
बताऊं जी, इस भैंस ने खून पी लिया, एक साल हो गया नए दूध नहीं होती।
इसकी दवाई तो मैं बता दूं।
था भाई।
ईब लाया ले ताऊ मेरे संगे, यो न्यूट्री डाइट खवा और फिर नए दूध ना हो तो मन्ना बता।
आप भी अपनी गाय भैंस को न्यूट्री डाइट खिलाएं और हर साल एक बच्चा पाएं।
अब देखें एक और फर्स्ट टाइमर झोटी दो थनों वाली, जिसको घर और व्यापार में हम लोग शुभ मानते हैं। क्या कुछ डिटेल्स है नीरज भाई बताएं।
भाई साहब पहले ब्याह में ब्याह होगी ये, मतलब चौथे दांत तोड़े हैं अब।
ठीक है, दांत वगैरह? चौथे दांत इसने तोड़े हैं, ठीक है। तो कितने दिन का समय अभी बचता है इसका?
दिन पूरे हो गए दस तारीख ना भाई
10 तारीख को। शराफत से भरपूर शानदार जो पशुधन है वो आप देखें, फर्स्ट टाइमर झोटी और दो थनों वाली है, जिसको घर और व्यापार में शुभ मानते हैं। किसी तरह का कोई सजावट श्रृंगार नहीं, जैसी है जो कि तो आप देखें। खोले लेकर के जाएं, इसको घुमाएं एक बार। कितने दिन का समय बचता है अभी?
दिन पूरे हो गए दस तारीख ना भाई साहब।
10 तारीख को जो समय है वो पूरा हो गया। आज 18 दिसंबर को जो वीडियो है कवर कर रहा हूं। हाइट लेंथ देखें, पीठ पुट्ठे की जो चौड़ाई है वो आप देखें, शराफत से भरपूर पशुधन है। तो किससे इसको प्रेग्नेंट कराया है आपने?
भाई साहब ये उनके पंचायती बोलता है, ये लजवाना था उसका हाथ वो नहीं है, मोल जमोले तारी है।
जमोला गांव से लेकर के आए उसको?
हाँ करेला जमोला जुलाना के पास।
अच्छा, तो पंचायती बुल से प्रेग्नेंट है, ठीक है।
हाँ पंचायती बुल से प्रेग्नेंट। हाँ भाई साहब
10 तारीख को जो समय है वो पूरा हो रहा है। अडर की क्वालिटी आप देखें, हाइट वगैरह है वो आप देखें, काफ़ी काफ़ी ज़बरदस्त पशुधन। तो मेरे हिसाब से एक दो दिन नीरज भाई और ले लेने चाहिए इस पशुधन ने, है ना?
भाई साहब देखो तो मेरे हिसाब से तो नहीं लेगी, आज या कल ब्याह जाएगी ये।
ठीक है ठीक है। माँ का दूध वगैरह कुछ आइडिया कोई?
अब इक्कीस लीटर है भाई माँ का रिकॉर्ड इसका।
21 लीटर जो माँ का मिल्क रिकॉर्ड है वो।
हाँ ना इसको सेल नहीं करेंगे, ना ये घर के लिए ले आए, ना कोई मोल भाव नहीं इसका।
इसको सेल करोगे? इसको सेल नहीं करेंगे तो कोई मोल भाव कुछ नहीं है। ठीक है, अगला पशुधन बताएं।
ये भाई एक महीने की ब्याई होगी, उन्नीस बीस लीटर दूध तैयार।
बहुत बढ़िया, ठीक है।
हाँ
और प्रेग्नेंट वगैरह भी
प्रेगनेंट ये आज बोल रही है नहीं होने के लिए।
हिट में है, ठीक है।
हाँ आज ये दूसरे बैंत की
दूध को ब्यात कौन सा है इसका? दूसरे ब्यात की। खोलने घुमाए इसको भी चले। एक महीने के करीबन ब्याया हुआ सेकंड लैक्टेशन का एक और पशुधन आप देखें और 19-20 लीटर के करीबन जो दूध है हाल फिलहाल में तैयार बता रहे हैं। आज हिट के जो सिम्टम्स हैं वो इस पशुधन में साफ साफ देखने को मिल रहे हैं। पशुधन आप देखें, हाइट लेंथ से लेकर के पीठ पुट्ठा है, जो अडर की क्वालिटी है, पैरों के बीच का टाइट अडर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो बिल्कुल खरा सोना जिसको हम कहते हैं, नीरज भाई के यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे। जितने भी मिल्किंग वीडियोस इन्होंने दिखाई हैं, कांटे के तोल वाली जो भैंसें हैं हमारे पशुपालक भाइयों को कहीं ना कहीं रेट के साथ देना और दिखाना दोनों पसंद करते हैं। अडर की क्वालिटी देखें, दोपहर के समय करीब करीब डेढ़ से दो बजे के बीच में जो वीडियो है मैं कवर कर रहा हूं, तो तीन से चार घंटे में और भी अच्छा खासा जो बेहतरीन लेवा है वो इस पशुधन के नीचे।
साढ़े पाँच बजे धार निकली थी भाई साहब सुबह।
ठीक है, क्या कुछ मोलभाव करेंगे इसका?
हाँ इसका भाई साहब ढाई लाख रुपए।
ढाई लाख रुपए।
हाँ भाई
ठीक है, अगला पशुधन एक और झोटी है, 1stTimer।
ये पहले ब्यात की भाई साहब। हाँ दो दो दिन की ब्याई हुई है, शीशे खाली होगा, आठ नौ किलो दूध से उठी है।
ठीक है जी, ठीक है।
हाँ इसके मेल काफ है भाई साहब, वो उधर बन रहा
तो नीचे बच्चा इसके मेल काफ। फर्स्ट लैक्टेशन में एक और पशुधन देखे, दो से तीन दिन की ब्याई हुई, खीस से खाली होते ही कितने दूध से उठी है?
नौ किलो दूध से भाई।
नौ किलो दूध से। खोलने घुमाए चलाएं। आंखों में कैरापन है इसमें।
हाँ एक ज्यादा भाई साहब, एक कम है।
<clears throat> अच्छा, एक आंख में ज्यादा है, एक में कम है।
हाँ इसमें थोड़ा कम है उर्ली वाले में।
ठीक है, साइड वाली आंख है देखें, जो वाइट आ, जिसको हम वो कहते हैं वाइट आ, वाला जो हिस्सा है काफ़ी कम देखने को मिलेगा, दूसरे वाला है थोड़ा ज़्यादा है। और 1stTimer झोटी आप यहाँ पे देखें, नौ किलो दूध से उठी है, खीस से खाली होते ही। काफ़ी काफ़ी शानदार जो पशुधन है वो, शक्ल सूरत से लेकर के हाइट वगैरह है, चलने का जो तौर तरीका, जो रोब है पशुधन का वो देखें। और थनों के जो कूप है, डेवलप्ड जो कूप, जबरदस्त पशुधन, 1stTimer झोटी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो नीरज भाई क्या कुछ उम्मीद कर रहे हो दूध वगैरह की इससे?
ये देखो भाई साहब इस आंख में थोड़ा सा,
इसमें कम है, उसमें ज्यादा है उधर वाले में। ठीक है, तो नीचे से अडर की क्वालिटी है, थन पासे हैं वो मैं दिखा देता हूँ, ये आप देख।
इसमें कम है थोड़ा, उसमें ज्यादा। थोड़े बा भी आ रहा है भाई साहब एक साइड में।
ठीक है, क्या कुछ मोल भाव करोगे इसका?
इसका डेढ़ लाख रुपए भाई साहब।
डेढ़ लाख रुपए।
हाँ भाई साहब इसके नीचे कटड़ी है उनतीस की।
इसके नीचे बच्चा क्या था? एम उनतीस की कटड़ी है।
हाँ
ठीक है, तो एक और पशुधन है।
हाँ एक और है भाई साहब, दो महीने की ब्याही होगी।
ठीक है, आ जाओ।
एक और पशुधन है चार के साथ, कम से कम पांच भैंसें आज भाई के यहाँ से पहली बार आपको देखने को मिलेंगी। तो क्या कुछ डिटेल्स हैं एक बार बता दो।
भाई साहब ये तीसरे ब्यांत में है और ये आपकी वीडियो में भी आई थी उस दिन क्या बन थी।
ठीक है, अच्छा ठीक है।
हाँ इसके पिचानवे हजार रुपये रेट है, बारह तेरह किलो दूध इसके नीचे तैयार है।
पिचानवे हजार रुपये रेट, बारह से तेरह किलो दूध मौके पे तैयार।
हाँ और ये नई भी होगी भाई साहब, दो तीन दिन पहले, दो तीन दिन पहले टीका रखवाया है।
अच्छा, कितने कितने दिन की प्रेग्नेंट है अभी? दो तीन दिन पहले।
हाँ
तो आ, कितने महीने की ब्याई हो गई फिलहाल?
दो महीने की ब्याई।
दो महीने की ब्याई हो गई। ठीक है, एक बार इसको भी खोलने घुमाए चलाएं। ब्यात कौन सा था अब की बार इसका?
ये तीसरे ब्याह में भाई साहब।
तीसरे ब्यात में। थर्ड लैक्टेशन में एक और पशुधन देखें, टिक्का भी रखवा रखा है, तो प्रेग्नेंट अभी जब तक चेक नहीं कराएंगे तो उसको मान नहीं सकते। बारह से तेरह लीटर जो दूध है वो, और अडर आप देखें, पैरों के बीच का अडर है, काफ़ी ज़बरदस्त पशुधन। दोपहर के समय जो वीडियो है कवर कर रहा हूँ। अडर में जो मोटी मोटी नसों का जो जाल है, एक दुधारू पशुधन को यहाँ पे साफ साफ प्रमाणित करता हुआ, तो पिचानवे हजार रुपये भाई ने इसकी कीमत रखी है।
हाँ पिचानवे हजार रुपये भाई साहब।
ठीक है, तो जितना भी पशुधन है डेयरी के पर्पज से रखते हैं, क्योंकि दूध का भी भाई का कामकाज है। दूध के साथ साथ जो पशुओं का सेल परचेज का काम है वो युवा चेहरे काफ़ी मेहनती मैं कहूँगा। तो नीरज भाई और क्या कुछ मैसेज आप देना चाहेंगे?
भाई साहब मैं तो ये कहूँगा जांच परख के लिए अपने डांगर ने आके दो टाइम देखो, तीन टाइम देखो, कितने बार देखो हमारे पास, ठीक है।
हाँ ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं।
हाँ कोई दिक्कत वाली बात नहीं भाई साहब।
ठीक है, तो डाइट वगैरह कैसे क्या कुछ दे रहे हो इनको?
हाँ डाइट तो बस बिंदोले की खड़ दिया हाँ और चने की चूरी दिया हाँ, हाँ छिलका दे दिया हाँ बस।
हाँ हाँ, चने की चूरी, ठीक है। तो टोटल पांच पशुधन आज इनके पास सेल के लिए अवेलेबल है, आप यहाँ पे देखें। उम्मीद करूंगा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। जल्द ही मिलेंगे फिर किसी नए पशुपालक के घर या किसी बड़े डेयरी फार्म पर। तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार, धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।